आप सभी आयुर्वेद स्टाफ नर्स की जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसी क्रम में आज जो है हम manas rog का जो सेकेंड टेस्ट सीरीज़ है उसको आज एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ ज़रूरी डिस्कशन है आप सभी के लिए। सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि जो लोग कंफ्यूज हैं एग्ज़ाम की डेट को लेकर के, उनके लिए एक बार हमने यूट्यूब पे अपडेट वीडियो दे दिया है, बता भी दिया है कि 22 तारीख को आपका एग्ज़ाम है। कई लोगों का ये प्रश्न आ रहा है कि एडमिट कार्ड कब तक आएगा, तो एग्ज़ाम से 3-4 दिन पहले एडमिट कार्ड आता है। और दूसरी चीज़, जब तक नियुक्ति नहीं होती है, भर्ती नहीं हो जाती है, परीक्षाएँ नहीं हो जाती हैं, तो अपवाद स्वरूप बहुत सारी खबरें आती रहती हैं, बहुत सारे न्यूज़ स्क्रॉल होते रहते हैं, चलते रहते हैं, तो उससे परेशान नहीं होना है। आपका ध्यान एक जगह पे केंद्रित होना चाहिए, परीक्षा की तैयारी पे ध्यान दीजिए। परीक्षाएँ निरस्त करनी होगी तो वो आयोग का विषय है, वो निरस्त करेगा और एक स्पेसिफिक नोटिफिकेशन के द्वारा ही परीक्षा निरस्त हो सकती है। उस तरह से ऐसा नहीं है कि बिना कुछ कहे एग्जाम कैलेंडर में डेट दे दिया गया और फिर उसके बाद से आपकी एग्ज़ाम कैंसिल कर दी गई, ऐसा कुछ नहीं होगा। एग्ज़ाम कैंसिल करना होगा तो एग्ज़ाम से कुछ दिन पहले, लगभग एक हफ्ते पहले नोटिफिकेशन दी जाती है, आयोग का नियम है, तब जाके एग्ज़ाम कैंसिल होता है। और अगर आपको कहीं से न्यूज़ मिल रही है तो उस पर ध्यान न दीजिए जब तक आयोग लिखित में कुछ न दे, ठीक है। तो सकारात्मक स्वरूप आप परीक्षा की जो तैयारी है जैसे कर रहे हैं उसी तरह करते रहिए, थोड़ी सी गति दे सकते हैं परीक्षा को, परीक्षा की तैयारी को। तो आज हम जो manas rog के जो विषय हैं उसके अंतर्गत 50 प्रश्नों को फिर हल करेंगे। जैसे इसमें कह रहा है कि स्मृति कितने प्रकार के की होती है, तो स्मृति किसको कह रही है? यादाश्त को, बुद्धि को, ठीक है। तो स्मृति का प्रकार कितना है? स्मृति का प्रकार होता है दो। तो स्मृति का प्रकार दो है, ये चीज आपको दिमाग में रखना है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जब ऊर्ध्व आकार या मनोवह धमनियों का आश्रय कर दोष मद मनोविभ्रम उत्पन्न करते हैं, उत्पन्न करते हैं, मनोविभ्रम उत्पन्न करते हैं, तो इस व्याधि को क्या कहते हैं? दो चीजें जानने वाली हैं। जब ऊर्ध्व आकार या मनोवह धमनियों, ऊर्ध्व आकार का मतलब जो ऊपर की जो धमनियां हैं या जो मन को मतलब मस्तिष्क को वहन करती हैं, उन धमनियों का आश्रय कर दोष मतलब इन धमनियों में ये दोष सम्मिलित होते हैं तो मद मनोविभ्रम उत्पन्न करते हैं, इस व्याधि को क्या कहते हैं? तो इस व्याधि को हम भ्रम कहते हैं। क्या कहते हैं? भ्रम। मद विभ्रम का मतलब ही हुआ, आप पूरा न पढ़ करके बस इतना अगर देखें, मद मनोविभ्रम, तो यह व्याधि जो है भ्रम को कही जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है आयुर्वेद में मानसिक रोगों में किसे सबसे जटिल और उग्र माना गया है? ठीक है, आयुर्वेद में जो मानसिक रोग होते हैं उसमें सबसे जटिल और उग्र जो है उन्माद को मानते हैं। किसको मानते हैं? उन्माद। उन्माद एक तरह से क्या है, मस्तिष्क की ऐसी व्याधि है जो कि चीजों को भूलता तो है ही, साथ में कभी-कभी क्या होता है, हिंसक प्रवृत्ति भी इसमें हो जाती है।
अगला प्रश्न कह रहा है कि मन एवं बुद्धि के विभ्रम से उत्पन्न रोग को क्या कहते हैं? तो उसे भी उन्माद ही कहते हैं। ये चीज दिमाग में रखना है कि उन्माद कौन सा रोग है? मन और बुद्धि का विभ्रम। मन और बुद्धि दोनों का विभ्रम जो है उन्माद को कहा जाता है। उसी तरह से कह रहा है इनमें से उन्माद के पर्याय हैं, उन्माद का पर्याय कौन सा है पूछ रहा है। तो एक कह रहा है समुद्र भ्रम, एक भ्रम, एक चिंता और तनाव। तो समुद्र भ्रम, तनाव नहीं होगा, समुद्र भ्रम जो है उन्माद का पर्याय स्वरूप लिखा जाएगा। उसी तरह से अगला प्रश्न कह रहा है जिस रोग में स्मरण शक्ति का लोप हो जाता है उसे क्या कहते हैं? तो जिस रोग में स्मरण शक्ति का लोप हो जाता है उसे हम अपस्मार कहते हैं। क्या कहते हैं? अपस्मार कहते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है चरक संहिता के निदान स्थान में अपस्मार निदान नामक किस अध्याय में अपस्मार रोग की उत्पत्ति के बारे में कहा गया? कह रहा है कि चरक संहिता के निदान स्थान में अपस्मार निदान, ठीक है, चरक संहिता के निदान स्थान में एक अध्याय है जिसको नाम दिया गया है अपस्मार निदान नामक किस अध्याय में अपस्मार रोग की उत्पत्ति हुई है? तो निदान स्थान में एक जगह है जहां पे अपस्मार निदान के बारे में कहा गया, तो वह किस अध्याय में है यह पूछा जा रहा है, तो वह है अध्याय आठ में। तो अब यह भी हो सकता है ना कि प्रश्न इस तरह से भी हो सकता है, चरक संहिता के निदान स्थान अध्याय आठ में किस चीज का उल्लेख है, तो वह अपस्मार का उल्लेख है। इस तरह से भी प्रश्न हो सकता है, तो आप दोनों तरीके से याद कर लीजिएगा। उसी तरह से अगला प्रश्न कह रहा है दक्ष प्रजापति के यज्ञ हवन, ये आपका एक तरह से प्राचीन आयुर्वेद से है और ऋग्वेद की बात कह सकते हैं, अथर्ववेद में भी इसका उल्लेख मिलता है। दक्ष प्रजापति के यज्ञ हवन के समय भागते हुए जनों में विविध भूतों और अपवित्र वस्तुओं के स्पर्श से किस व्याधि की उत्पत्ति हुई थी? जब ऐसा प्रश्न आए तो आप समझिएगा कि वह अपस्मार के लिए कह रहा है। किसे कह रहा है? अपस्मार के लिए। तो राजा जो दक्ष प्रजापति थे वो जब यज्ञ हवन करा रहे थे तो वहां पे जो है बहुत सारे लोग जो थे भागते हुए भूतों को छू लेते हैं और अपवित्र वस्तुओं को छू लेते हैं, तो उन्हें एक बीमारी हो जाती है जिसको अपस्मार कहा गया। वही अपस्मार इस समय भी लोगों को ग्रसित करता है। उसी तरह की भ्रांति जो है मस्तिष्क में उत्पन्न होती है। अब कह रहे हैं शास्त्रों में अपस्मार के मुख्यतः कितने भेद माने गए हैं? तो शास्त्रों में अपस्मार के मुख्यतः चार भेद माने गए हैं, ठीक है, चार भेद हैं अपस्मार के। उसी तरह से कह रहा है कौन सा अपस्मार असाध्य होता है, मतलब असाध्य का मतलब जिसका इलाज नहीं है, तो जो सान्निपातिक अपस्मार है वह लाइलाज है। जब सान्निपातिक होता है तो आचार्यों के अनुसार इसकी चिकित्सा नहीं होनी चाहिए। उसी तरह से कह रहा कौन सा अपस्मार महिलाओं में होने वाला प्रमुख मानस रोग है? तो यह जो होता है योषा अपस्मार। कौन सा है? योषा अपस्मार। योषा अपस्मार को हिस्टीरिया भी कहते हैं। आधुनिक में उसको क्या किया जाता है? हिस्टीरिया, जो कि लैटिन शब्द हिस्टीरा से बना हुआ है, योषा अपस्मार, याद रखिएगा। फिर कह रहा है योषा, देखिए आ भी गया, योषा अपस्मार को लैटिन भाषा में क्या कहते हैं? तो योषा अपस्मार को लैटिन भाषा में हिस्टेरा कहते हैं। ठीक है, अभी बताया हमने। उसी तरह से अगला प्रश्न कह रहा है कि आयुर्वेद में योषा अपस्मार को और क्या कहा गया है? तो आयुर्वेद में योषा अपस्मार को अपतंत्रक कहा गया है। आयुर्वेद में योषा अपस्मार को अपतंत्रक भी कहा गया है, ये चीज दिमाग में रखना है। अगला प्रश्न कह रहा है योषा अपस्मार स्त्रियों में कब तक होने की संभावना है? तो योषा अपस्मार जो है स्त्रियों में 12 से 50 वर्ष की आयु तक होने की संभावना है, क्योंकि जब रजस्राव हो रहा है तब से लेकर के और जब तक रजस्राव खत्म नहीं हो रहा तब तक ये बीमारी परेशान कर सकती है, बाकी उसके पहले और बाद में नहीं होगी। मतलब कि जो कुंवारी हैं और जो वृद्धा हैं उन्हें हिस्टीरिया नहीं होता है। तो कुमारी का मतलब क्या? जिनके मेंस नहीं आ रहा है, जिनके मेंस नहीं आ रहे हैं, पीरियड नहीं आ रहा है, उन्हें हिस्टीरिया नहीं होगा। और जिनका मेंस मतलब कि पीरियड खत्म हो गया है, मोनोपाज हो गया है, उन्हें भी हिस्टीरिया नहीं होगा। लेकिन जिनके पीरियड्स आ रहे हैं उनको हिस्टीरिया हो सकता है। ठीक है, तो इसलिए आयु आपको 12 से 50 बताई गई है। कह रहा है इनमें से योषापस्मार के लक्षण हैं। कह रहा है स्मृति नाश, आत्मस्मृति, निद्रा विचरण। अगर कहेंगे तो सभी, सभी जो हैं वह योषापस्मार के लक्षण हैं, ये तीनों। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है अत्यधिक मद पीने से शरीर में जो विकृति हो जाए उसे क्या कहते हैं? ज्यादा अगर कोई मदिरा पान कर लिया है और कोई दिक्कत हो जाती है या विकृति होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे मदात्य भी कहा जाता है, पानात्य भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? मदात्य और पानात्य, तो दोनों पे आप सही निशान लगा दीजिए। मदात्य का मतलब जो मद का ज्यादा सेवन कर लिया, और पानात्य का मतलब जिसने पानक का ज्यादा सेवन कर लिया, मतलब पेय पदार्थ जो पीने वाला मद है उसका सेवन कर लिया, तो उसकी जो विकृति हो रही है तो मदात्य कह सकते हैं या पानात्य कह सकते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि आयुर्वेद से मदात्य को कौन सा मानस रोग माना गया है? आयुर्वेद में क्या है? आयुर्वेद में मदात्य को कौन सा मानस रोग माना गया है? तो यह जो है स्वतंत्र रोग है। कैसा है? स्वतंत्र मानस रोग है, क्योंकि यह कभी भी किसी भी परिस्थिति में परेशान कर सकता है, मस्तिष्क में हर तरह की व्याधि को एक साथ उत्पन्न कर सकता है, इसलिए इसे स्वतंत्र कहा गया। कह रहा वर्तमान में मद के अत्यधिक प्रचलन के पीछे किस मानस को कारणीभूत मानते हैं? तो किसे मानते हैं?
वह जो है मानस अस्वस्थता को माना जाता है। तो कह रहा है कि वर्तमान में मद के अत्यधिक प्रचलन, मतलब इस समय लोग ज्यादातर शराब पीने का जो प्रचलन है चल चुका है। कारण क्या है? उनकी मानसिक अस्वस्थता, किसी को चिंता है, किसी को तनाव है, किसी का दिल टूट गया है, किसी का कुछ हो गया है, तो उसके लिए जो है लोग वर्तमान में मद की जो है ज़्यादा प्रचलन हो गया। तो ये मानसिक मानस अवस्था अस्वस्थता लिख सकते हैं। अगला कह रहा है निद्रा का नष्ट होना अथवा निद्रा का पूर्ण रूप से अभाव होना क्या कहलाता है? तो निद्रा की जो अवस्थाएं हैं, अगर बोले नष्ट हो रहा है या पूर्ण रूप से अभाव हो रहा है, तो निद्रा अधिकता नहीं होगा। कह रहे निद्रा का नष्ट होना अथवा निद्रा का पूर्ण रूप से अभाव होना क्या कहलाता है? तो निद्रा का नष्ट होना और निद्रा का पूर्ण रूप से अभाव होना जो है वह कहलाता है निद्रा अल्पता। ठीक है, क्या कहलाता है? निद्रा अल्पता। ये निद्रा अधिकता नहीं होगा, निद्रा कष्ट नहीं होगा, क्या होगा? निद्रा अल्पता। आप टेस्ट में अगर किए होंगे और अगर इसमें थोड़ा, तो आप जब टेस्ट किए होंगे तो उसमें ध्यान दीजिएगा, निद्रा अधिकता तो होगी ही नहीं, निद्रा कष्ट होगा ही नहीं, निद्रा अल्पता, क्योंकि यहाँ पे कह रहा है कि निद्रा नष्ट होना और निद्रा का पूर्ण रूप से अभाव होना, ये किसको दर्शा रहा है? निद्रा अल्पता को। ठीक है, अगला प्रश्न, जो अगर ये गलत हुआ होगा तो इसको सही करा दिया जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न क्या रहा है? स्वप्न क्या है? तो स्वप्न क्या है? जागृतावस्था कह रहा है, फिर कह रहा है सुसुप्ति अवस्था। तो स्वप्न क्या है? दोनों की मध्य की अवस्था, मतलब कि जागृता अवस्था और सुसुप्ति अवस्था के बीच की अवस्था को क्या कहते हैं? स्वप्न कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा आयुर्वेद में बुद्धि के प्रकार इनमें से नहीं है। तो घी लिखा हुआ है यहाँ पे, धी होना चाहिए। ठीक है, धी, ठीक है, ये भी धृति लिखा हुआ है, ये धृति होना चाहिए। धी, धृति, स्मृति, भ्रम, तो ये सब बुद्धि के प्रकार हैं। धी, धृति, स्मृति सब प्रकार हैं। कह रहा है इनमें से नहीं है, तो भ्रम जो है बुद्धि का प्रकार नहीं है। तो अगर आपने कॉपी में नोट भी किया होगा तो इसको सही कर लीजिएगा। धी, धृति, स्मृति, घी धृति गलत हो जाएगा, धी, धृति, स्मृति। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा आयुर्वेद में बुद्धि के कितने भेद माने गए हैं? तो आयुर्वेद में बुद्धि के जो भेद हैं वह तीन माने गए हैं। आयुर्वेद में बुद्धि के तीन भेद आचार्यों ने माने हैं। उसी तरह से कह रहा है जब भी कोई विषय हमारे संपर्क में आता है तो उसका अंकन डैश प्रक्रिया है, तो वह कौन सी प्रक्रिया है? स्वाभाविक है। कह रहा है कि जब भी कोई विषय हमारे संपर्क, मतलब कि जो भी चीज के बारे में हम जब सुनते हैं तो वह जो उसका अंकन होता है, उसके बारे में सोचना, जोड़ना, घटाना, जो भी चीज है वह क्या एक तरह की स्वाभाविक, मतलब उसके बारे में हम अपने आप सोचने लगते हैं, स्मृति में ला लेते हैं, उसके बारे में ख्याल आने लगता है, तो एक तरह से स्वाभाविक प्रक्रिया है, अस्वाभाविक नहीं है। अगला कह रहा है स्मृति के दो प्रकारों में एक तात्कालिक और दूसरी डैश है। तो दूसरी जो है कह रहा है कि स्मृति के दो प्रकारों में एक तात्कालिक है और दूसरी जो है संग्रहित है। क्या है? संग्रहित। तो आपको जो सबसे पहला हमने जो क्वेश्चन स्टार्ट किया था वो स्मृति से ही स्टार्ट किया था। तो अगर आपको नहीं पता होगा तो स्मृति के दो प्रकार उसमें क्वेश्चन में बताया गया, स्मृति कितने प्रकार है, तो आंसर बस बताया गया था दो। अब अगर आप देखें तो दोनों आपको एक साथ मिल गया ना, एक क्या हो गया तात्कालिक हो गया, एक हो गया तात्कालिक और दूसरा क्या हो गया संग्रहित। तो स्मृतियां कितनी हो गई, दो, तात्कालिक और संग्रहित। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है आचार्य चरक के अनुसार स्मृति के कितने प्रकार हैं? तो आचार्य चरक ने स्मृति के आठ प्रकार बताए हैं। आचार्य चरक के अनुसार स्मृति के आठ प्रकार बताए गए हैं। अब ये प्रश्न देखिए, ये प्रश्न जो है थोड़ा सा स्पेसिफिक है। कह रहा है कि जब जरा जनित परिवर्तन अधिक होने से, जरा जनित परिवर्तन का मतलब क्या है, बुढ़ापे के कारण जो परिवर्तन जब अधिक होता है होने से मस्तिष्क का रक्त संवहन कम हो जाता है और परिस्थिति का ज्ञान देने वाली शक्ति का ह्रास हो जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? बुढ़ापे में हमेशा ऐसा हो जाता है, तो उसे हम कहते हैं सेनाइल डेमेंटिया। क्या कहते हैं? सेनाइल डेमेंटिया। कभी-कभी लोग ये कहते हैं कि बुढ़ापे में लोग सठिया गए, तो सठियाने का मतलब कि विभ्रम हो जाता है, भूलने की दिक्कत हो जाती है, बहुत सारी चीज़ें, क्रोध वगैरह अपने आप उत्पन्न होते हैं। तो इस तरह की डिजीज जो है बुढ़ापे की वजह से हो रही है, तो जिसे सेनाइल डेमेंटिया आधुनिक में कहा जाता है। अगला कह रहा है इनमें से मनोदैहिक विकृतियां हैं। मनोदैहिक जो मन की भी विकृति है और देह मतलब कि शरीर की भी विकृति है, तो हृदय रोग, मधुमेह, तमक श्वास, ये क्या है? सभी मनोदैहिक विकृति है, मन की भी है और शरीर की भी है। अब समझना कैसे है, जैसे हृदय रोग, हृदय में पीड़ा जो है मस्तिष्क के कारण भी होती है, किसी से प्रेम कर लो तो सिर ज्यादा नहीं दुखेगा, दिल ज्यादा दुखेगा। और मधुमेह में भी क्या है कि आपको अगर डायबिटीज है तो वो आपके मानने न मानने की है, मान लेंगे ज़्यादा कि नहीं हमें शुगर है तो बढ़ जाएगा, नहीं मानेंगे तो कुछ नहीं होगा। तमक श्वास भी है, श्वास का अटैक जो आता है, तो सभी। अगला कह रहे चिंता के दो भेदों में से इनमें से कौन सम्मिलित नहीं है? चिंता के दो भेदों में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो भ्रम चिंता में नहीं आता है, ठीक है, भ्रम चिंता में नहीं सम्मिलित है। उसी तरह से कह रहा है स्त्रियों में आर्तवपूर्वी तनाव किस आयु में अधिक होता है? आर्तवपूर्वी तनाव मतलब आर्तव से पहले जो तनाव होने की जो संभावना है किस आयु में होता है? तो 25 से 40 वर्ष की आयु में होता है। आर्तव आने वाला होता है मतलब कि पीरियड आने वाला होता है, तो उसके पहले इन्हें तनाव होता है, तो वो आयु जो है 25 से 40 वर्ष की आयु कहलाती है।
अगला कह रहे रजोलोपकालीन लक्षण। रजोलोपकालीन का मतलब क्या है? रज जो था, पीरियड जो आ रहा था वह खत्म होने वाला है, तो रजो लोपकालीन लक्षण समूह की व्याधियां स्त्रियों में किस आयु में होती है? तो जब रज जब खत्म होता है तो वो आयु कौन सी है? 40 से 55, ये वाली जो आयु है, तो इसी आयु में वो बीमारी भी होती है। ठीक है, अगला कह रहा प्रसूति के पश्चात स्त्री को छह महीने तक होने वाले अवसाद को मानस रोग में क्या कहते हैं? मतलब कि जब स्त्री जो है बच्चे को जन्म दे दी तो उसके बाद से छह महीने तक जो अवसाद हो रहा है, चिंता जो हो रही है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं प्रसवोत्तर अवसाद। अगर देखें तो ध्यान से, प्रसव उत्तर का मतलब अगर अलग अलग करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्रसव धन उत्तर, उत्तर का मतलब क्या है? बाद में, मतलब कि प्रसव के बाद में होने वाला अवसाद, तो प्रसूति के पश्चात दे रहा है ना, तो वही प्रसवोत्तर हो जाएगा। अगला कह रहा है प्रसवोत्तर मनोवृत्ति एक हजार में से कितनी सूतिकाओं में पाई जाती है? तो एक हजार में से लगभग एक से चार सूतिकाओं में जो है प्रसवोत्तर मनोवृत्ति जो है पाई जाती है। इससे कभी-कभी ऐसा प्रभाव पड़ जाता है मस्तिष्क की वजह से, बच्चे से कभी-कभी स्नेह नहीं होता है तो दुग्ध उत्पन्न नहीं होता है। कभी-कभी आप सुने होंगे कि किसी महिला का बच्चा पैदा हुआ और स्तन से दूध ही नहीं निकल रहा है, तो वो क्या है, स्मृति के कारण होता है, मतलब कि उसका जो स्नेह है बच्चे के प्रति नहीं है, नहीं तो बच्चे के प्रति स्नेह ज्यों ही जागृत होगा तो स्तनों से दुग्ध जो है उत्पन्न हो जाएगा। इसलिए माँ को छाती से बच्चे को लगाने के लिए दिया जाता है ताकि दोनों की संवेदनाएं एक दूसरे से जुड़ी रहें। अगला प्रश्न कह रहा है कि मानस रोगों की चिकित्सा को मुख्यतः दैव व्यपाश्रय और किस चिकित्सा में विभक्त किया गया है? तो वह किया गया है आपका सत्वावजय में। किसमें कहा गया है? सत्वावजय। तो दैव व्यपाश्रय और सत्वावजय जो है दो तरह की चिकित्साएं जो है मानस रोगों में की गई। दैव व्यपाश्रय का मतलब बताया है देवताओं के ऊपर आपको एक तरह से अभिव्यक्ति जागृत करनी है, मतलब देवताओं को मानना है, उनकी मन्नत मानना, पूजा करना, यज्ञ करना, हवन करना, यह दैव व्यपाश्रय चिकित्सा के अंतर्गत आएगा। बाकी सत्यावजय जो है उनके शरीर की अनुकूलता और क्षमता के हिसाब से ये चीज जो है सामने निकल के आ रही है। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है मानस रोगों की मूल चिकित्सा किसे कहा गया है? तो मानस रोगों की जो मूल चिकित्सा है वह क्या है? सत्वावजय है। अपने सत्व के कारण मानस रोग की चिकित्सा की जा सकती है, देह बल भी कह सकते हैं। कह रहा है आचार्यों ने युक्ति व्यपाश्रय चिकित्सा में किसे श्रेष्ठ बताया है? तो युक्ति व्यपाश्रय चिकित्सा में जो श्रेष्ठ है वो क्या है? युक्तिज्ञ। युक्तिज्ञ का मतलब जिसे युक्ति व्यपाश्रय का ज्ञान हो, ठीक है। युक्ति लगा करके, टोटका लगा करके, व्यवस्था लगा के, तिकड़म लगा करके, या हम जुगाड़ कह सकते हैं, जुगाड़ लगा करके जो चिकित्सा की जा रही है उसके युक्ति व्यपाश्रय कह रहे हैं। अब युक्ति व्यपाश्रय का मतलब क्या है कि आप दवा भी दे रहे हो और साथ में पूजा पाठ करने के लिए भी कह रहे हो या कोई टोटका करने के लिए कह रहे हो, तो वो युक्ति व्यपाश्रय के अंतर्गत आएगा। अगला प्रश्न कह रहा है, आचार्य चरक ने सूत्र स्थान के किस अध्याय में, कह रहे सूत्र स्थान के किस अध्याय में मानस रोगों की विशिष्ट चिकित्सा का वर्णन किया है? तो उन्होंने किया है तिस्त्रैषणीय, तिस्त्रैषणीय जो अध्याय है वहां पे चरक ने सूत्र स्थान में मानस रोगों की विशिष्ट चिकित्सा का वर्णन किया है। इसे पढ़ेंगे तिस्त्रैषणीय, ठीक है, तिस्त्रैषणीय। अगला प्रश्न, प्राचीन भारतीय सिद्धांत के अनुसार मन को जीतने की प्रमुख विधियां इनमें से हैं। तो मन को जीतने की प्रमुख विधियां जो हैं सभी हो जाएंगी, उद्दीपन भी, शिथिलीकरण भी, और समावस्था में आए मन को चंचल न होने देना, तो इसलिए सभी पे आप निशान लगाइएगा। अगला प्रश्न कह रहा है, भारतीय मान्यताओं के अनुसार मानस रोग की सामान्य चिकित्सा में उपयोगी तैल है। तो जो उपयोगी तैल है वो है मूर्ध तैल। कौन सा है? मूर्ध तैल और शिरोस्नेहन। मूर्ध तैल और शिरोस्नेहन जो है ये दोनों चिकित्साएं जो हैं मानस रोग में की जा सकती हैं, और तो इसलिए अ और ब जो है सही है। तो आप देखें तो अगर मान्यताओं के अनुसार समान चिकित्सा में उपयोगी तैल की बात पूछ रहा है तो तैल की बात कह रहा है तो इसलिए मूर्ध तैल सही हो जाएगा। और शिरोस्नेहन कहेंगे तो शिरोस्नेहन जो है मूर्ध तैल के अंतर्गत आएगा। शिरोस्नेह में हम मूर्ध तेल का यूज कर रहे हैं तो और ब दोनों सही कर सकते हैं, क्योंकि तैल की बात की जा रही है तो इसमें शिरोस्नेहन में भी तैल है, जो सिर में लगाने वाला तेल भी कह सकते हैं या सिर में लगाने तेल लगाने की प्रक्रिया भी कह सकते हैं। कह रहा है आचार्य चरक के अनुसार नित्य शिरोस्नेहन से सिर में, हम बार बार कह रहे हैं सिर जब कहें तो मस्तिष्क समझिए, सिर में इनमें से क्या लाभ होता है? तो सिर में क्या लाभ होता है? तो सभी लाभ होता है, वेदना नहीं होती है, दर्द नहीं होता है, बाल नहीं झड़ते हैं, बाल सफेद नहीं होते, तो इसलिए सभी हो जाएगा। शिरोस्नेहन से यह लाभ होता है। अगला प्रश्न क्या रहा है, मेद्य द्रव्यों में आयुर्वेदिक संहिताओं में किन का उल्लेख प्रारंभ से ही है? तो सभी का, ब्राह्मी का, शंखपुष्पी का, मंडूकपर्णी का, इसके अतिरिक्त भी बहुत सारी औषधियां हैं जो मेद्य के अंतर्गत उल्लेखित है। मेद्य का मतलब जो बुद्धि को बढ़ाते हैं, ठीक है, मेद्य का मतलब जो बुद्धि को बढ़ाने वाले हैं। तो जिसमें सबसे अच्छा, अगर इसमें पूछ दे सबसे अच्छा मेद्य कौन है, तो सबसे अच्छा मेद्य कौन सा है? शंखपुष्पी, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है इनमें से हिस्टीरिया में लाभदायक क्वाथ है। तो हिस्टीरिया में लाभदायक जो क्वाथ है वो है मांस्यादि क्वाथ। कौन सा क्वाथ है? मांस्यादि क्वाथ हिस्टीरिया में दे सकते हैं।
कह रहा है नर्सिंग चूर्ण को किन रोगों में प्रयोग कर सकते हैं? तो नर्सिंग चूर्ण को वात रोगों में प्रयोग किया जा सकता है, जितने भी वात रोग हैं उसमें हम नर्सिंग चूर्ण दे सकते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है इनमें से कौन सा औषध योग मस्तिष्क की शक्ति को बढ़ाता है? तो मस्तिष्क की शक्ति को बढ़ाने वाला जो योग है वो है मस्तिष्क बलवर्धक चूर्ण। क्या है? मस्तिष्क बलवर्धक चूर्ण। तो मस्तिष्क बलवर्धक ऐसे भी लिख सकते हैं, मस्तिष्क ऐसे लिखेगा, मस्तिष्क बलवर्धक चूर्ण। अगला प्रश्न कह रहा उन्माद भंजन रस में, उन्माद भंजन रस से इसमें से किन व्याधियों की चिकित्सा हो सकती है? तो अगर आप देखें तो तीन व्याधि दे रही दे, दिया गया है, भूतादि जनित उन्माद, वातिक उन्माद और अपस्मार। तो तीनों की चिकित्सा हो सकती है, इसलिए आप किसमें निशान लगाएंगे? सभी पे। ठीक है, तो भूतादि जनक का मतलब जो डर भय के कारण जो उन्माद उपस्थित हो रहा है, वात से जो हो रहा है और जो अपस्मार जो है, तो तीनों की चिकित्साएं हो सकती हैं। कह रहा है ज्वाहर मोहरा एक योग है, ज्वाहर मोहरा इनमें से किन रोगों के लिए लाभप्रद है? मोहरा जो है हृदय की कमजोरी, दिल का धड़कना, मस्तिष्क के थक जाने में, सभी में ये काम करेगा। तो ज्वाहर मोहरा जो है इन व्याधियों में काम करता है। उसी तरह से सूर्य के तापजन, सूर्य के तापजन्य सिरसुल, मतलब कि धूप के कारण सिर में जो दर्द हो रहा है उसमें किसका शरबत देना चाहिए? तो उसमें गुलाब और केवड़ा दोनों का शरबत देना चाहिए, दोनों का शरबत हम दे सकते हैं। ठीक है, क्योंकि यह शीतलता प्रदान करती है। कह रहा है सारस्वतारिष्ट, रिष्ट को थोड़ा आप यहां से कर लीजिएगा। सारस्वतारिष्ट का उपयोग किन रोगों में कर सकते हैं? कह रहा है दिल की कमजोरी के लिए, दिमाग की कमजोरी के लिए, उन्माद के लिए, सभी के लिए। तो मतलब कि हृदय के लिए भी, हम दिमाग के लिए भी और उन्माद के लिए, मतलब सभी के लिए हम सारस्वतारिष्ट का प्रयोग कर सकते हैं। अगला कह रहा है अनिद्रा, उन्माद, सिर में चक्कर आना आदि विकारों में निम्न में से कौन सा योग दे सकते हैं? इनमें से कौन सा योग हम दे सकते हैं? वह है योग चंद्रावलेह। कौन सा योग है? चंद्रावलेह। अगला प्रश्न कह रहा है शिरोपिचु क्या है? शिरोपिचु का मतलब क्या है? सिर पे तेल रखना, किसी कपड़े में भिगो करके ऐसे पगड़ी टाइप का बना करके या गट्ठर बना करके उसमें तेल लगा करके सिर पे रखा जाता है। और सबसे अच्छा सिरो पचू पिचू किसे कहा जाता है? बाल मुड़वा दीजिए, सिर से मुंडन कर दीजिए बालों का, और उसके बाद से तेल में भिगो करके उस पिचू को इस पे रखा जाता है, उससे बहुत लाभ होता है। तो सिरो पिचू क्या है? सिरो पिचू क्या है? तैल से तर पिचू को सिर पे रखना, ये भी सिरो पिचू है, और बाल छोटे कराकर सिर पर पिचू रखना, तो इसलिए दोनों सही होगा।
अगला प्रश्न लास्ट है, अंतिम, कह रहा शामक योग क्या है? शामक योग क्या है? तो शामक योग है दस औषधियों का मिश्रण, ठीक है। सबसे जरूरी बात यह है कि जैसा कि आप सभी के लिए अनाउंसमेंट किया गया था कि आपको हम एक कंपटीशन कराएंगे 19 मार्च को, जिसमें देखा जाएगा यूपी स्टेट लेवल पे जितने भी बच्चे आयुर्वेद स्टाफ नर्स का एग्ज़ाम देने के लिए, प्री एग्ज़ाम के लिए जिन्होंने आवेदन किया है, भर्ती के लिए जिन्होंने आवेदन किया है, उनमें कितने पार्टिसिपेट हैं। लगभग हमारे हिसाब से 9118 बच्चों ने फार्म भरा है। अब 9118 बच्चों में 22 तारीख को जो एग्ज़ाम में बैठने वाले हैं उनमें से कितने हमारे इस कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को देते हैं, क्योंकि हमने बताया कि 180 प्रश्न हम देने वाले हैं, सेम आयोग के पैटर्न पे ही, माइनस मार्किंग होगा, तीन घंटे का समय होगा। और एक बार हम फिर से आप सभी को यूट्यूब के माध्यम से जो डेट है और टाइम है फिक्स कर देंगे कि कब आपको टेस्ट देना है, हमारे ऐप पे लॉगिन कैसे करना है, टेस्ट कैसे आपको मिलेगा। हम ये बता रहे हैं कि ये टेस्ट जो है फ्री होगा, जिन्होंने कोर्स परचेज किया उनके लिए भी, जो नहीं परचेज किया उनके लिए भी। और फिर हम बाद में आपको 20 तारीख को रिजल्ट भी बताएंगे यूट्यूब पे ही आकर के कि किन्होंने बाजी मारी है और कौन पीछे रह गए हैं, ठीक है। तो इससे आपका ये हो सकता है कि आप एक पॉजिटिव माइंड सेटअप के साथ आप एग्जाम हॉल में पहुंचोगे और कुछ अच्छा, आ, कुछ अच्छा करके आओगे, ठीक है।